पंजाब के मुख्यमंत्री Capt. Amrindra Singh ने कल ईद के मौके पर पंजाब में Sangrur जिले के पास एक नए जिले malerkotla बनाने का ऐलान किया। इसके बाद देश में इस जिले के ऊपर राजनीति शुरू हो गई, क्योंकि पंजाब में अगले वर्ष चुनाव है। ऐसे में चुनाव से कुछ महीने पहले एक मुस्लिम जिले का सरकार के द्वारा गठन करना, इस पर सवालिया निशान उठना लाजमी है। वहीं यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि मत और मजहब के आधार पर किसी भी प्रकार का भेद करना भारत के संविधान की मूल भावना के विपरीत है। इस समय malerkotla का गठन किया जाना कांग्रेस की विभाजनकारी नीति का परिचायक है। बता दें कि पंजाब के Sangrur जिले में से मुस्लिम बहुल malerkotla को राज्य का नया जिला घोषित कर दिया गया है। इसके बाद राज्य में जिलों की संख्या 22 से बढ़कर 23 हो जाएगी। राज्य में नए जिले में 3 तहसीलों को शामिल किया है, जिसमें malerkotla, अहमदगढ़ और अमरगढ़ तहसीलें शामिल है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने कल Sangrur के डिप्टी कमिश्नर को हिदायत दी है कि जिला प्रशासन कार्यालय का कामकाज जल्दी से जल्दी शुरू किया जाए और इसके लिए उपयुक्त इमारत भी ढूंढी जाए। जुड़े रहिए SPN news के साथ। धन्यवाद।